हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो प्यारे बच्चों, आप देख रहे हैं मेरा channel study time by Rajesh Sharma और यहाँ इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा दस अंग्रेजी की बुक फर्स्ट फ्लाइट। और इस बुक का मैं यहाँ पर एक बहुत प्यारी सी खूबसूरत सी एक पोयम आपके लिए लेकर के आया हूँ और पोयम का नाम है the tale of custard the dragon. तो प्यारे बच्चों, ये एक बहुत ही प्यारी सी खूबसूरत कविता है, the tale of custard the dragon. तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर भी हम इस पोएम का अंग्रेजी से हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे और जो भी यहाँ पर डिफ़िकल्ट वर्ड आएंगे उनकी भी हिंदी देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक चीज़ ये कि यदि आप मेरे नए व्यूअर हैं और आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें वीडियो को और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करें प्लीज़। तो आइए शुरू करते हैं। This poem is written in the style of ballad, a song और poem that tells us a story. You must be familiar with ballads that narrate tales of courage और heroism. This poem is a humorous ballad close to a parody. Read it aloud, paying attention to the rhythm. तो प्यारे बच्चों, ये जो कविता है ये एक कथा गीत की शैली में लिखी गई है, यानी बैलाड के रूप में लिखी गई है। अब बैलाड क्या होता है? ये एक ऐसा गीत या कविता होती है जो हमें एक कहानी सुनाती है। आप उन कथा गीतों से परिचित होंगे जो साहस या बहादुरी की कहानियाँ कहते हैं। यह कविता एक हास्यास्पद कथा गीत है, यानी ह्यूमरस बैलाड, बैलाड है, ये पैरोडी है जो कि एक विद्रूपी का नकल है। तो प्यारे बच्चों, इसको हम अब शुरू करते हैं। ये देखिए इसका पहला stanza. Belinda lived in a little white house. Belinda रहती थी एक छोटे वाइट हाउस में, यानी सफ़ेद रंग के मकान में, with a little black kitten and a little grey mouse. छोटे काले रंग के बिल्ली के बच्चे के साथ और छोटे मटमैले कलर के माउस के साथ या सलेटी रंग के माउस के साथ, चूहे के साथ, and a little yellow dog और एक छोटे पीले कुत्ते के साथ, and a little red wagon और छोटी लाल रंग की गाड़ी के साथ, and a really truly little pet dragon और इनके साथ ही उनके पास एक और ड्रैगन भी था, छोटा सा पालतू, और उसके लिए उपमा दी गई है यहाँ पर, वास्तविक और सही या सत्य रूप से वो बहुत ही छोटा सा पेट ड्रैगन है। Now the name of the little black kitten was Ink. यहाँ पर ये बहुत ही हास्यास्पद नाम है सभी जानवरों के, यानी जो छोटा ब्लैक किटन है, जो बिल्ली का बच्चा है, उसका नाम इंक है, याद रखें। इंक इंक किसका नाम है? ब्लैक किटन का। And the little grey mouse, और जो लिटिल ग्रे माउस है, यानी छोटा मटमेले रंग का जो माउस है, शी कॉल्ड हिम ब्लिंक, यानी उसका नाम ब्लिंक है। And the little yellow dog was sharp as Mustard, और जो छोटा येलो रंग का जो कुत्ता है वो मस्टर्ड की तरह शार्प है, यानी सरसों की तरह बिल्कुल चमकीला है, तेज़ है। But the dragon was a coward, लेकिन जो ड्रैगन है वो बहुत ही कोवार्ड है, मतलब कायर है। And she called him Custard, और बेलिंडा उसको कस्टर्ड कह करके बुलाती है। तो यहाँ पर ये जो चारों उसके साथी है उनके नाम आगे, यानी ब्लैक किटन का नाम इंक है, ग्रे माउस का नाम ब्लिंक है, और येलो डॉग का नाम मस्टर्ड है, और ड्रैगन का नाम कस्टर्ड है। तो प्यारे बच्चों, अब ये बहुत ही अजीब तरह के जानवर उन्होंने पाल रखे हैं बेलिंडा ने। Custard the dragon had big sharp teeth. अब यहाँ पर उनकी शारीरिक संरचना का वर्णन किया गया है, यानी कस्टर्ड नाम का जो ड्रैगन है उसके पास जो दांत है, यानी उसके जो दांत है वो बड़े बड़े और नुकीले हैं, बिग शार्प यानी बड़े और नुकीले। And spikes on top of him, और उसके शरीर के ऊपरी हिस्से पर स्पाइक्स हैं, दांते हैं। एंड स्केल्स अंडरनीथ, और उसके शरीर के निचले हिस्से में स्केल्स है, शल्क, शल्क जिसे कहते हैं, स्केल, शल्क। Mouth like a fire place, और उसका जो मुंह है वो फायर प्लेस की तरह है, भट्टी की तरह है। चिमनी फॉर ए नोज, और जो चिमनी होती है धुआं उगलने वाली, उसकी तरह उसकी नाक है, नाक का वर्णन चिमनी से किया गया है। And really truly daggers on his toes, और वास्तविक रूप के और एकदम सच्चे जो है उस, उसके जो टोज है वो बिल्कुल डैगर्स की तरह हैं, यानी उसके जो पैर के पंजे हैं वो बिल्कुल कटारी की तरह है, डैगर की तरह है। Belinda was as brave as a barrel full of bears, यानी बेलिंडा जो है वो अत्यधिक बहादुर है। बैरल फुल ऑफ बियर्स का मतलब अत्यधिक बहादुर। And Ink and Blink chased lions down the stairs, और इंक और ब्लिंक जो हैं वो इतने बहादुर हैं, यानी यहाँ पर ही उनकी बहादुरी की जो है मिसाल दी गई है कि वो एक लायन को भी सीढ़ियों से नीचे जो है भगा देते हैं, उसका पीछा करते हैं। Mustard was as brave as a tiger in a rage, और मस्टर्ड इतना बहादुर है, यानी जितना बहादुर एक टाइगर अपने गुस्से में होता है, यानी इतना बहादुर यहाँ पर मस्टर्ड को बताया गया है। But Custard cried for a nice safe cage, लेकिन कस्टर्ड की यहाँ पर किसी भी तरह की बहादुरी की चर्चा नहीं की गई है, बल्कि उसे कायर बताया गया है और वो हमेशा एक सुरक्षित पिंजरे के लिए रोता रहता है। Belinda tickled him She tickled him unmerciful, यानी बेलिंडा उसको गुदगुदाती है, यानी उसके हाथ फिराती है उसके शरीर के ऊपर, और कैसे टिकल करती है उसको? अनमर्सीफुल, यानी बहुत ही निर्दयता के साथ, unmerciful. Ink Blink and Mustard they rudely called him Percival, और इंक ब्लिंक और मस्टर्ड जो हैं वो उस जो कस्टर्ड है उसको क्या नाम से पुकारते हैं? परसीवल। बहुत ही रूडली उसको परसीवल के नाम से बुलाते हैं, असभ्य तरीके से। They all sat laughing in the little red wagon, और ये सारे के सारे उस छोटी सी लाल गाड़ी में बैठ करके हंसते हैं। At the really truly cowardly dragon, उस वास्तविक के जो है सच्चे जो कोवार्डली ड्रैगन है उसकी तरफ, उसकी तरफ देख करके हंसते हैं, यानी उस डरपोक ड्रैगन की तरफ देख करके हंसते हैं सभी, यानी उसका मजाक उड़ाते हैं। Belinda giggled till she shook the house and Blink said weak which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe. Belinda giggle, giggle का मतलब होता है हंसना, खिलखिला के हंसना। तो बेलिंडा खिलखिला के हंसती है और इतना ज़ोर से हंसती है कि पूरा घर जो है हिलने लगता है, यानी जब तक घर हिलने लगी नहीं लग जाए तब तक हंसती है। कहने का मतलब बहुत ज़ोर से हंसती है ड्रैगन को देख करके। और ब्लिंक उसे वीक कहता है, कमज़ोर कहता है, और वो एक माउस के लिए हंसती हंसता है। इंक और मस्टर्ड, इंक और मस्टर्ड बहुत ही असभ्यता के साथ उससे उसकी उम्र पूछते हैं, एज, जबकि कस्टर्ड हमेशा एक सुरक्षित से सेफ पिंजरे के लिए रोता है, सेफ केज के लिए रोता है, सुरक्षित और सेफ केज के लिए रोता है। Suddenly suddenly they heard a nasty sound and Mustard growled and they all looked around. Meow cried Ink and ooh cried Belinda, for there was a pirate climbing in the window. तो यहाँ पर प्यारे बच्चों एक दिन क्या होता है कि अचानक से अचानक से उन्हें एक बहुत ही नेस्टी साउंड, यानी एक बहुत भद्दी सी गंदी सी आवाज़ वे सुनते हैं सभी। एंड मस्टर्ड ग्राउल्ड, और उस आवाज़ की तरफ जो शायद किसी व्यक्ति के द्वारा पैदा की गई है, उस आवाज़ की तरफ मस्टर्ड गुर्राता है।
And they all looked around और वे चारों ओर देखते हैं। म्याऊं क्राइड इंक इंक अपनी आवाज़ में चिल्लाती है, म्याऊं करती है। एंड ऊह क्राइड बेलिंडा और ऊह करके बेलिंडा चिल्लाती है। For there was a pirate climbing in the window क्योंकि ये सब उस समय करते हैं ऐसा, जब खिड़की में होकर के एक व्यक्ति चढ़ कर के ऊपर आता है और वो एक पिरेट है। पिरेट का मतलब होता है दस्यु, समुद्री दस्यु, यानी समुद्री डाकू। यानी एक समुद्री डाकू अचानक उनके घर में आ जाता है खिड़की में होकर के और ये सारे के सारे जानवर और बेलिंडा उसको देख करके चिल्लाने लगते हैं। अब यहाँ पर वर्णन किया गया अगले स्टेंजा में उस डाकू का कि वो कैसा दिख रहा है। Pistol in his left hand, pistol in his right, यानी उसके दोनों हाथों में उसने पिस्टल पकड़ रखी है। यानी उसके दाएँ हाथ में भी पिस्टल है और बाएँ हाथ में भी पिस्टल है, यानी बंदूक है। And he held in his teeth a cutlass bright, और एक छोटी छुरी, चमक चमकदार जो छुरी है वो उसने अपने दांतों में दबा रखी है। यानी दोनों हाथों में पिस्टल और मुंह में उसने दांतों में एक चमकदार नुकीली जो है छुरी को दबा रखा है। His beard was black, one leg was wood, और उसकी जो दाढ़ी है वो बहुत काली है और उसकी एक टांग वुड की यानी लकड़ी की बनी हुई है। It was clear that the pirate meant no good, और ये बिल्कुल साफ हो गया कि उसका इरादा नेक नहीं है, यानी उस समुद्री डाकू का इनके घर में आने के प्रति जो उसका इरादा है वो अच्छा नहीं है, यानी कहने का मतलब वो लूटपाट करने के लिए आया है। अब अब देखिए कि आगे क्या घटना होती है। Belinda paled and she cried help help. Belinda उसको देख करके पीली पड़ जाती है, पहले हो जाती है और वो ज़ोर ज़ोर से सहायता की आवाज़ लगाती है, हेल्प हेल्प करके क्राई करती है। But Mustard fled with a terrified yelp, और उसको देख करके जो मस्टर्ड है वो अचानक से भयभीत आवाज़ में, यानी एक भय भय से भरी हुई आवाज़ निकालता है और वहाँ से भाग जाता है। Ink trickled down to the bottom of the household, और इंक जो है वो बिल्कुल घर में नीचे जा कर के सामानों में, घर के जो सामान होते हैं उनमें जा कर के छुप जाता है। And little mouse Blink strategically household, और जो छोटा माउस है जिसका नाम ब्लिंक है वो बहुत ही तरीके से, बड़ी योजनाबद्ध तरीके से वो जो है अपने बिल के अंदर चला जाता है। यानी सारे के सारे जानवर जो है जिनकी बहादुरी का ऊपर वर्णन किया गया था, यहाँ पर जैसे ही उनके सामने कोई खतरा आया तो सब के सब पूंछ दबा के भाग गए वहाँ से, एक भी सामना करने के लिए नहीं रुका।
But up jumped Custard snorting like an engine. लेकिन जिसको कायर समझा जा रहा था, अब बारी आ गई किसकी? ड्रैगन की। लेकिन वो नहीं डरा, ड्रैगन नहीं डरा, वो एकदम कस्टर्ड जो उछल करके खड़ा हो गया और एक इंजन की तरह स्नॉर्टिंग करने लगा। मतलब जैसे इंजन आवाज़ करता है, चलता है जब, तो इस तरह वो ज़ोर ज़ोर से स्नॉर्टिंग उसने शुरू की। कहने का मतलब बहुत ज़ोर ज़ोर से गरजने लगा। Clashed his tail like irons in a dungeon. और जैसे जो डंजियन होती है, डंजियन का मतलब होता है कैद खाना। कैद खाने में लगी हुई जो लोहे की छड़ें होती है, तो उसकी तरह उसकी पूंछ कड़क हो गई, मतलब लोहे की छड़ की तरह, और उसे उसने ज़ोर से फटकारा। With a clatter and a clank and a jangling squirm. और जैसे ही उसने अपनी पूंछ को फटकारा तो फटकारने से विभिन्न तरह की जो है खनखनाहट, झंझनाहट की आवाज़ हुई। He went at the pirate like a robin at the worm. और वो उस पिरेट की तरफ इस तरह झपटा जैसे कोई रॉबिन नाम का पक्षी एक वर्म यानी कीड़े के ऊपर झपटता है। रॉबिन, रॉबिन एक पक्षी का नाम है और वर्म यानी कीड़ा, मोटा जो ताज़ा मोटा कीड़ा होता है उसको वर्म कहते हैं। तो वो उस पिरेट की तरफ यानी उस जंगली, कहने का मतलब उस जल दस्यु की तरह इस त, की तरफ ऐसे झपटा जैसे एक रॉबिन पक्षी एक कीड़े को पकड़ने के लिए झपटता है। The pirate gaped at Belinda's dragon and gulped some grog from his pocket flagon. He fired two bullets but they didn't hit and Custard gobbled him every bit. अब क्या हुआ आगे, यानी वो पिरेट जो है जैसे ही उसने ड्रैगन को देखा, वो बेलिंडा का जो ड्रैगन था जैसे ही उसने उसको देखा तो वो एक मूर्खों की तरह उसकी तरफ देखने लगा, यानी उसको देख करके डर गया वो डाकू। और उसने अपनी जेब में से, अपनी पॉकेट में से एक फ्लैगॉन निकाली, मतलब एक हत्ते वाली एक बोतल जिसमें शराब भरी हुई थी, वो शराब निकाली उसने ग्रॉब और उसे गल्प कर लिया, मतलब निगल लिया। कहने का मतलब साहस पैदा करने के लिए उसने अपनी जेब में से एक शराब की बोतल निकाली और उसमें से थोड़ी शराब पी। He fired two bullets, उसने दो गोलियाँ चलाई, लेकिन उनमें से एक भी गोली जो है ड्रैगन को नहीं लगी। कहने का मतलब ड्रैगन का शरीर इतना कड़क था कि गोली उससे टकरा के उछल के चली गई, उसके शरीर में नहीं घुसी। And Custard gobbled him every bit, और कस्टर्ड ने अचानक से उसके ऊपर हमला कर दिया और उसको बिल्कुल उसका एक एक टुकड़ा खा गया। कहने का मतलब पूरे के पूरे डाकू को वो खा गया, निगल गया। आगे देखिए, अब डाकू ख़त्म कर दिया, जैसा कि ऊपर लिखा हुआ था, बताया गया हमको कि कस्टर्ड कोवार्ड है, लेकिन यहाँ पर सबसे बहादुर कस्टर्ड ही निकला और बाकी के जितने भी जानवर अपने आप को ब्रेव और हेरोइक बता रहे थे वो सब के सब डरपोक निकले हैं।
Belinda embraced him, Mustard licked him. अब सबके सब चापलूसी करने आ गए सारे जानवर। बेलिंडा ने कस्टर्ड को अपनी जो है एम्ब्रेस किया, यानी उसको पुचकारा, उसको अपनी जो है बाहों में ले लिया और मस्टर्ड लिक्ड हिम, और मस्टर्ड ने उसे चाटा। No one mourned for the pirate victim, और वो जो पिरेट नाम का शिकार था उसके लिए किसी ने भी शोक नहीं मनाया। मॉर्न का मतलब शोक मनाना, विक्टिम यानी शिकार। Ink and Blink in glee did gyrate, glee का मतलब होता है खुश होना, जायरेट यानी घूमना, चारों ओर चक्कर लगाना। तो इंक और ब्लिंक जो है बड़ी खुशी के साथ चारों ओर चक्कर लगाने लगे। Around the dragon that ate the pirate, dragon के चारों ओर जिसने उस पिरेट को एट किया था, कहने का मतलब खा गया था। But presently up spoke little dog Mustard, लेकिन अब चूंकि अब मरमरा गया डाकू तो अब डॉग अब प्रेजेंटली यानी अब सारा काम हो गया, तो अब वो डॉग जो है वो अपनी सेखी बगा रहा है। वो कह रहा है डॉग, डॉग नाम जो मस्टर्ड नाम का डॉग है वो बता रहा है कि I would have been twice as brave if I hadn't been flustered, यानी वो कह रहा है कि यदि मुझको फ्लस्टर नहीं किया जाता, डराया नहीं जाता या मुझे चौंकाया नहीं जाता, तो मैं अब की बजाय दुगना बहादुर सिद्ध होता। कहने का मतलब मेरे अंदर मैं जितना बहादुर तुम मुझे समझते हो उससे मैं दुगना बहादुर ज़्यादा होता। And up spoke Ink and up spoke Blink, और इसी तरह इंक भी और ब्लिंक भी, इन्होंने भी अपनी बहादुरी की गाथाएं बघारी। We would have been three times as brave we think, यानी उन्होंने तो एक कदम और आगे बढ़ा के कहा कि हम तीन गुने बहादुर सिद्ध होते। And Custard said I quite agree, तब कस्टर्ड ने कहा कि मैं वही ठीक है मित्रों, मैं तुम्हारी बातों पर सहमत हूँ कि तुम दुगने और तिगने बहादुर हो मुझसे। That everybody is braver than me, कि हर व्यक्ति मुझसे ज़्यादा बहादुर है। Belinda still lives in her little white house, Belinda अभी भी अपने उस छोटे से सफ़ेद मकान में रहती है। With her little black kitten, अपने काले किटन के साथ। And her little grey mouse, और अपने उस सलेटी माउस के साथ। And her little yellow dog, अपने छोटे येलो डॉग के साथ। And her little red wagon, और अपनी छोटी बैगन के साथ। And her really truly little pet dragon, और अपने उस वास्तविक सच्चे छोटे पालतू ड्रैगन के साथ आज भी रहती है। Belinda is as brave as a barrel full of bears, Belinda उतनी बहादुर है यानी अत्यधिक बहादुर है। And Ink and Blink chase lions down the stairs, और इंक और ब्लिंक इतने ज़्यादा बहादुर हैं कि वो एक लायन, लायन को भी, शेर को भी पीछा करके सीढ़ियों से भगा देते हैं। Mustard is as brave as a tiger in a rage, और मस्टर्ड उतना बहादुर है जितना कि एक टाइगर गुस्से में होता है। But Custard keeps crying for a nice safe cage लेकिन कस्टर्ड अभी भी एक सुरक्षित अच्छे पेज, केज के लिए, पिंजरे के लिए रोता रहता है। तो प्यारे बच्चों, ये एक बहुत ही अलग तरह की पोएम थी जो बैलार्ड के रूप में थी। अब हम इस पोएम के कुछ चुनिंदा कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। और देखिए कुछ question. How did the pets try to justify their cowardly behaviour यानी पालतू जानवरों ने अपने कायरतापूर्ण व्यवहार के बचाव में क्या तर्क दिया? तो इसका आंसर हम इस तरह दे सकते हैं कि the pets gave the excuse that if they had not been so surprised they would have been much more braver than the dragon. यानी पालतू जानवरों ने अपने बचाव में यह तर्क दिया कि यदि वे इतने स्तब्ध न होते तो वे ड्रैगन से कहीं अधिक बहादुरी दिखाते। Which quality of Custard the dragon is shown in these lines यानी कस्टर्ड ड्रैगन का कौन सा गुण इन पंक्तियों में परिलक्षित होता है? तो इसका आंसर हम इस तरह दे सकते हैं the dragon's quality of humility is shown in these lines. और देखिए कुछ important question. What was the effect of the dragon's attack on the pirate? यानी ड्रैगन के आक्रमण का समुद्री डाकू पर क्या प्रभाव हुआ? तो the pirate was taken aback by the dragon's attack and gulped some liquor to bolster his courage. यानी समुद्री डाकू ड्रैगन के आक्रमण से स्तब्ध रह गया और उसने हिम्मत जुटाने के लिए शराब के घूंट भरे। और देखिए, what did the dragon do with the pirate? यानी ड्रैगन ने समुद्री डाकू के साथ क्या किया? तो the dragon killed the pirate and ate him up. यानी ड्रैगन समुद्री डाकू को मार करके खा गया। और देखिए कुछ question.
What covered the dragon's body? यानी ड्रैगन का शरीर किससे ढका था? The dragon's back was covered with spikes and its belly was scales. यानी ड्रैगन की पीठ कांटों से व उसका पेट सलकों से ढका था। Why is the dragon's mouth compared to a fireplace? Dragon के तुलना अंगीठी से क्यों की गई है? Dragons are thought to spew fire from their mouths. This is why the pet dragon's mouth is compare to a fireplace. यानी ड्रैगन अपने मुँह से आग उगलते हैं, इसलिए पालतू ड्रैगन के मुँह की तुलना एक अंगीठी से की गई है। और देखिए, how can you tell that the pet dragon was a coward? आप कैसे कह सकते हैं कि पालतू ड्रैगन कायर था? The dragon always wanted to be safe in a cage to avoid the danger. That is why we can say he was a coward. और देखिए कुछ question. Who is the pet dragon's mistress? पालतू ड्रैगन की मालकिन कौन है? तो Belinda is the mistress of the pet dragon. और देखिए, which other pet animals does Belinda have in her house? यानी बेलिंडा के घर में और कौन से पालतू जानवर है? तो Belinda has a kitten, a mouse and a dog in her house as pets. तो प्यारे बच्चों, that's all for today. See you again in next video. Till then keep watching my videos. Have a nice day. Thank you very much for watching.